तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Hrithik Roshan और टाइगर श्रॉफ की Action Thriller film War ने साल 2019 में बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया था। दोस्तों, इस फिल्म की हर एक चीज, चाहे वो फिल्म के एक्शन सीन्स हो, फिल्म की स्टोरी लाइन हो या फिर ऋतिक और टाइगर की दमदार परफॉर्मेंस हो, सब कुछ एकदम टॉप क्लास था। और यही वजह थी कि इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई करते हुए हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म ऑफ 2019 का खिताब अपने नाम कर दिया। वही दोस्तों, War की जबरदस्त सफलता को देखने के बाद यशराज फिल्म्स ने War को एक सीरीज के रूप में तब्दील करने का फैसला कर दिया था। और दोस्तों, यहां पर बताया गया था कि यशराज फिल्म्स साल 2020 में War 2 के अनाउंसमेंट करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, हम आपको बता दें कि War 2 की अनाउंसमेंट के लिए आपको लंबा इंतजार करना होगा। दरअसल दोस्तों, यशराज प्रोडक्शन हाउस अपने 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में Project50 नाम का एक इवेंट आयोजित करने वाला था और इस इवेंट में यशराज प्रोडक्शंस के तहत बनने वाली कई आगामी फिल्मों का अनाउंसमेंट किया जाने वाला था। लेकिन दोस्तों, अब कोरोना वायरस के चलते इस इवेंट को पोस्टपोन कर दिया गया है। और दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसी इवेंट में Hrithik Roshan की बिग बजट फिल्म War 2 का ऐलान भी होने वाला था। वही दोस्तों, इस इवेंट में देरी होने की वजह बताते हुए इससे जुड़े एक क्लोज सोर्स ने बताया है कि Project50 एक बहुत बड़ा इवेंट होने वाला था जिसमें कई बड़ी फिल्मों की घोषणा होनी थी, लेकिन लॉकडाउन ने सभी प्लानिंग पर पानी फेर दिया है। स्टूडियो ने तो उन ए लिस्टर्स कलाकारों के मैसेज भी रिकॉर्ड करना शुरू कर दिए थे जो यशराज प्रोडक्शन के साथ काम कर चुके हैं, लेकिन अब सब कुछ लॉकडाउन के कारण डिले हो चुका है। साथ ही इस भव्य समारोह की तैयारी भी शुरू हो चुकी थी। वही दोस्तों, जब इस सोर्स से पूछा गया कि इस इवेंट में किन फिल्मों की अनाउंसमेंट होने वाली थी, तो इस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि इन फिल्मों की लिस्ट में Hrithik Roshan की भी एक बड़े बजट की फिल्म अनाउंस होने वाली थी, लेकिन अभी तक इस इवेंट की कोई नई डेट सामने नहीं आई है। स्टूडियो इस बारे में तभी फैसला लेगा जब एक बार लॉकडाउन हट जाएगा और हालात पहले की तरह सामान्य हो जाएंगे। यानी दोस्तों, अब हमें ऋतिक की फिल्म War 2 के अनाउंसमेंट के लिए अच्छा खासा इंतजार करना होगा। तो Hrithik Roshan के तमाम फैंस, आप बताइए कि आप War 2 के अनाउंसमेंट के लिए कितने एक्साइटेड हैं? जरूर शेयर कीजिए अपनी राय कमेंट सेक्शन में। और दोस्तों, साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और बॉलीवुड के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए Indian Studio YouTube channel को। जय हिंद।